अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी होस्ट मरियम सिद्दीकी प्रोग्राम Umeed Ki Kiran के साथ हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज जो हमारे साथ मेहमान तशरीफ़ फरमा हैं उनका नाम है हाफिज़ वक़ास साहब। आइए हम उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जनाब?
अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आप बताएं कैसी हैं?
जी अल्लाह का शुक्र है। अच्छा जनाब, सबसे पहला सवाल तो ये है कि यूथ यूनिटी का क़याम कब हुआ?
अल्हम्दुलिल्लाह यूथ यूनिटी का जो क़याम है वो 2018 में रबीउल अव्वल के महीने में हुआ था और हमारी जो पहली एक्टिविटी थी और जिस वजह से इसका क़याम हुआ था वो एक सफाई मुहिम थी, जो रबीउल अव्वल के हवाले से आप लोग ने देखा होगा कि किस तरीके से सजावा सजावट होती है, चरागा वगैरह होता है।
हम्म हम्म। जी जी।
तो हमारी कोशिश ये थी कि यार हम अपने पूरे इलाके को साफ़ सुथरा रखें और साफ़ सुथरा नज़र आए हमारा इलाका।
हम्म।
लेकिन हम जो अरबाब इख्तियार हैं उनके पास गए, उनके पास पहुँचे, हमने अपनी जो पेशरफ़ थी उनके पास की कि भाई हम ये चाहते हैं हमारा इलाका इसी इस तरीके से साफ़ हो जाए, लेकिन कोई रिस्पांस नहीं मिला उनकी तरफ से भी।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा नहीं यार हमारे पास इख्तियारात नहीं है, कोई मामलात हैं, कुछ हैं। वो चीज़ें चलती गई, हम करते रहे कोशिश कि यार ये किसी तरीके से आमादा हो जाएँ और हमारे इलाके को साफ़ सुथरा कर दें, लेकिन ऐसा हो नहीं सका।
हम्म। सही बात है, हाँ।
लेकिन फिर हमने अपने जो सर्कल है हमारा, जो हमारे दोस्त अहबाब हैं, सबको जमा किया, इलाके मकीन लोगों को जमा किया और हमने एक एक्टिविटी प्लान की और हमने पूरे इलाके को साफ़ सुथरा करने की ठान ली और अल्हम्दुलिल्लाह हमने पूरे इलाके को नीट एंड क्लीन कर दिया।
हम्म। ये बात है, जब ठान लो तो वो करके ही होता है, ये बात है।
बिल्कुल बिल्कुल वो होता है, एवरीथिंग is possible कि आप कोई कोशिश करना चाहें।
एग्जैक्ट।
और अल्हम्दुलिल्लाह हमने उस एक्टिविटी में एक चीज़ जो हमने सीखी और देखी वो ये थी कि आप जब काम करने निकलते हैं तो पूरी आवाम आपका साथ देने लग जाती है, क्योंकि जब हम जिस जिस गली में अपने इलाके की काम करना शुरू कर रहे थे वहाँ वहाँ के लोग निकल कर आ रहे थे और हमारे साथ जुड़ते जा रहे थे। तकरीबन 50 प्लस जो लड़के हमारे साथ इस मुहिम में का हिस्सा बने हुए थे और जब हमने ये मुहिम इख्तिताम की है तो अल्हम्दुलिल्लाह 150 प्लस लोग इसमें शामिल हो गए थे, क्योंकि हर गली के लोग अल्हम्दुलिल्लाह उस एक्टिविटी में शामिल हो गए थे।
हम्म हम्म। अच्छा।
बाकायदा खुद झाड़ुए लेकर लोग अपने घर के आगे, अपनी गली के आगे सफाई सुथराई करने लग गए थे और साथ साथ जो है शरबत आ रहा था, कोल्ड ड्रिंक आ रही थी बच्चों के लिए।
वाह वाह, जबरदस्त।
और उसमें सबसे अच्छी बात यह थी एक्टिविटी में कि छोटे बच्चे हमें बहुत ज़्यादा उधर देखने को मिले, जिनकी अगर हम ये समझ लें कि टीन एज जो बॉयज़ होते हैं वो उसमें नज़र आए और बहुत उसमें बूढ़े लोग भी उसमें नज़र आए।
सही।
फिर लोगों ने बहुत अच्छे उसमें रिव्यूज़ दिए।
अच्छा।
अच्छा, हमने उसकी कुछ वीडियोस वगैरह भी शूट की थी, वो भी हमने सोशल मीडिया मीडिया पे वायरल की, तो बहुत अच्छा रिस्पांस लोगों की तरफ से आया।
अच्छा।
और फिर जब अरबाब इख्तियार के पास वो वीडियोस गई तो फिर उस पर क्वेश्चन आंसर आंसर शुरू हुए और बड़ी बातें हुई, बड़ी डिबेट हुई।
हम्म। सही।
उसके बाद से अल्हम्दुलिल्लाह यूथ यूनिटी एक मुनज़्ज़म तरीके से लोगों के सामने हमारे इलाके में सामने आई, हमारी जो एरिया है उसमें सामने आई। फिर हम इसी तरीके से इस वर्क को आगे लेकर कंटिन्यू करते रहे।
सही। हम्म।
अल्हम्दुलिल्लाह सोशल इश्यूज़ पे बात करते रहे, चीज़ें करते रहे, एक्टिविटीज़ करते रहे और आज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे शुबाजात में सोशल मीडिया बहुत सारे शुबाजात में यूथ यूनिटी काम सर अंजाम दे रही है।
हम्म हम्म। ठीक है। अच्छा, ये बताइएगा कि यूथ यूनिटी क्यों बनाई गई?
यूथ यूनिटी क्यों बनाई गई मैंने आपको अभी बताया। यूथ यूनिटी इसीलिए बनाई गई कि एक सोशल इश्यूज़ के ऊपर हमने काम करने के लिए यूथ यूनिटी का क़याम किया था कि हम सोशल इश्यूज़ पे बात करेंगे, सोशल इश्यूज़ को हम उसको हाईलाइट करेंगे और जिस तरीके का आज का आजकल का दौर है सोशल मीडिया का, और उसमें हम इसको हाईलाइट करेंगे, दिखाएंगे लोगों को कि क्या सोशल इश्यूज़ लोगों के साथ हैं और उनके लिए अरबाब इख्तियार जो हैं उनको हम मदऊ करेंगे, बताएंगे कि भाई आप इस पर वर्क करें।
सही। सही।
इसलिए इसका क़याम किया गया था। लेकिन फ़र्दन फ़र्दन चीज़ें चलती रहीं और बहुत सारी चीज़ों में यूथ यूनिटी इन्वॉल्व होती गई।
हम्म।
सोशल इश्यूज़ के अलावा और बहुत सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह यूथ यूनिटी कर रही है।
ठीक है। अच्छा, ये बताएं कि जनाब ये यूथ यूनिटी नाम क्यों रखा गया?
यूथ यूनिटी का नाम इसलिए यूथ यूनिटी रखा गया है कि हमारे साथ जितनी ये समझ लें कि लोग हैं उसमें ज़्यादातर जो लड़के हैं वो यूथ हैं, ज़्यादातर जो लोग हैं वो यूथ यूथ है हमारी, क्योंकि इस वक्त यूथ ही सबसे आगे आपको पता है कि काम कर सकती है और यूथ ही जो काम कर रही है वही आगे अल्हम्दुलिल्लाह चलेगा भी और इंशाअल्लाह दौड़ेगा भी।
ठीक है, ज़रूर ज़रूर इंशाअल्लाह। अच्छा, ये बताएं कि इसमें किन किन मसाइल का सामना आपको करना पड़ा है?
जब हमने फ़र्स्ट एक्टिविटी की थी यूथ यूनिटी की तो काफ़ी चीज़ों का हमें सामना करना पड़ा, क्योंकि हमारे पास मशीनरीज नहीं थी मौजूद जिस तरीके से हम सफाई करने निकले थे। और उसके अलावा कुछ लोग जो होते हैं, अभी आप जैसे आपके इल्म में होगा और सब जानते हैं कि आवाम जो है वो नेगेटिव थॉट्स बहुत ज़्यादा होती हैं और हर चीज़ का जो है वो पॉजिटिव की जगह नेगेटिव नेगेटिव पहलू पहलू पहले सामने आ जाता है और वो उसके लिए जो है लोगों पे कमेंट्स पास करना शुरू कर देते हैं।
ये तो है, हाँ जी, नेगेटिव पहले आता है, ये तो है, हाँ।
अब हम जो काम करना चाह रहे हैं सफाई का, उसके पीछे हमारा सिर्फ यही था कि यार रबीउल अव्वल का महीना है और हम इस तरीके से इलाके को साफ़ कर लें, लेकिन लोगों की सोच, लोगों की चीज़ें, अब अलग कमेंट्स पास करना, फिर वो घर तक आना, फिर वो दूसरी चीज़ों दूसरे लोगों तक पहुंचना और फिर सियासी पार्टीज़ तक पहुंचना कि यार ये लोग ऐसा कर रहे हैं, और फिर वहाँ से कॉल्स आना कि यार आप इस को इस तरीके से नहीं करें। और इसमें एक चीज़ ये भी थी कि जब हम सफाई की मुहिम का आगाज़ हमने किया था तो हमने एक मीटिंग अनाउंस की थी, अपने एरिया का एक ग्राउंड है हमारा, उसमें हमने मीटिंग अनाउंस की थी।
अच्छा, सही।
तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें काफ़ी बड़ी तादाद में लोग शामिल हो गए थे कि जैसे कोई एक बड़ी पार्टी कोई बनने जा रही है, और ऐसे ही जो तासुरात जो थे सियासी पार्टीज़ पे वो पहुँचे थे कि ऐसे हाफिज़ वकास एक लड़का है और वो ऐसे एक टीम खड़ी कर रहा है, ऐसा ना हो कि वो सियासत में आ जाए और ये हो जाए वो हो जाए।
सही।
तो वहाँ से भी कुछ
तो इसमें क्या है, अगर सियासत में भी आते हैं तो?
असल में होता यह है कि वो ये सोचना था उनका कि अगर ये सियासत में आते हैं तो हमारा वोट बैंक जाएगा, अगर ये सियासत में खड़े होते हैं हमारे एरिए से खड़े होते हैं, और फिर असलो वसूख भी है, लोग जानते भी हैं, और इस तरीके की एक्टिविटीज़ और काम अल्हम्दुलिल्लाह हम करते रहते हैं।
सही। अच्छा। हम्म हम्म।
तो ये था कि कुछ लोगों की तरफ से ये था कि यार नहीं करो, हमारे साथ मिलके कर लो या ऐसे कर लो या वैसे कर लो, लेकिन हमने भी अपना एक मिशन जो था वो ठान लिया था कि एवरीथिंग इज़ पॉसिबल, हमने करना ही है, जो हमने सोच लिया वो करना है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो करके दिखाया।
हम्म। ठान लिया था भाई उसको। ठीक है, हाँ, वो करना ही है। ठीक है। अच्छा, ये बताइएगा ये किन किन शोबे में काम कर रही है यूथ यूनिटी?
यूथ यूनिटी अल्हम्दुलिल्लाह अब एक तो सोशल इश्यूज़ पे काम कर रही है, उसके अलावा राशन की तकसीम का सिलसिला है उस पर काम कर रही है, मेडिकल पे काम कर रही है, उसके अलावा एजुकेशन पे काम कर रही है, और ख़ासकर जो है वो ट्रांसजेंडर के लिए हमने कुछ चीज़ें रखी हैं उस पर हम काम कर रहे हैं, क्योंकि उनकी जो मामलात हैं उनके लिए कोई लगता नहीं है कि कोई इतनी ज़्यादा कराची में हेल्प कर रहा हो, तो हमने एक जो हिस्सा है वो यूथ यूनिटी का जो एक हिस्सा है वो उनके लिए किया हुआ है कि हम उनकी मदद वगैरह करते हैं, जैसा होता है राशन की सूरत में हो या मेडिकल की सूरत में हो, और जैसे जैसे जो जो केस आते हैं उसकी तरीके से हम काम करते रहते हैं।
सही। सही। हम्म हम्म। अच्छा, आपको कैसे ये ट्रांसजेंडर का ख्याल आया कि इस पे भी आपको वर्क करना है?
ट्रांसजेंडर का ख्याल इस तरीके से आया कि हमारा जो फेसबुक का पेज है, सोशल मीडिया का जो पेज है, उस पर कुछ लोगों ने हमें इसकी सजेशन दी कि यार आप लोग इस पर काम करें, इस पर वर्क करें, क्योंकि इसकी बहुत अशद ज़रूरत है।
ठीक है। हम्म हम्म।
फिर कुछ ऐसे कुलीग हैं, कुछ ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने ये कहा कि यार इस पर काम होना चाहिए, इस पर कोई काम नहीं कर रहा है कराची में, और फिर हमने इस पर काम अल्हम्दुलिल्लाह शुरू किया और कुछ ट्रांसजेंडर को अपने साथ इन कर कर उनको बुलाया, उनसे मीटिंग करी, बात की, फिर जो उनके मसाइल थे सुनने के बाद उनके थ्रू हमने अब जो भी चीज़ें प्रोवाइड करनी थी उनके थ्रू हमने प्रोवाइड किया।
सही। हम्म हम्म। ठीक। हम्म। अच्छा, तो जनाब कितने मेंबर्स थे इसमें कि आपके अलावा और कौन कौन थे?
यूथ यूनिटी में अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जो है हंड्रेड प्लस लड़के हैं जो हमारे साथ हैं, इंक्लूड हैं और काम कर रहे हैं।
अच्छा, अभी भी ये जारी है काम?
जी अल्हम्दुलिल्लाह यूथ यूनिटी का काम तसलसल के साथ दो हज़ार अट्ठारह से लेकर अब तक जारी है और इंशाअल्लाह ता क़यामत जारी रहेगा।
ठीक है, सही है, सही है, इंशाअल्लाह। तो आप मेंबर्स का बता रहे थे?
तकरीबन हंड्रेड प्लस मेंबर्स हैं जो यूथ यूनिटी में इन टच हैं और साथ में हमारी हर एक्टिविटीज़ में शामिल होते हैं, और ये समझ लें कि बहुत सारे चीज़ें जो हैं इतने सारे मेंबर्स होने की वजह से आराम से हल हो जाती हैं, सॉर्ट आउट हो जाती हैं।
अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म। सही। अच्छा, ये आप काम करके, सारे काम करके आप कैसा फील करते हैं?
ये सारे काम करके अल्हम्दुलिल्लाह दिल को सुकून मिलता है और रूह को तस्कीन होती है।
हम्म।
मेन चीज़ तो ये है कि जब आप कोई कारोबार भी करते हैं तो अगर आप दिल से मुतमईन हैं तो वो काम को आप कंटिन्यू करते हैं, और अगर आप मुतमईन नहीं है तो उस काम को वाइंड अप करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह दो हज़ार अट्ठारह से लेकर अब तक का जो सफ़र है दो हज़ार इक्कीस तक का, तो अल्हम्दुलिल्लाह रूह को तस्कीन है, दिल को सुकून है, तो ये काम अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है और इंशाअल्लाह ऐसे ही चलता रहेगा।
सही। सही।
बहुत दिली खुशी होती है अब किसी को अगर आप कोई चीज़ प्रोवाइड करते हैं और उसकी नीड पूरी होती है तो यकीन जानिए कि मतलब उसकी बयान नहीं है, उसका बयान नहीं कर सकते कि उसको सामने वाले को देखकर आपको क्या फील हो रहा है।
ठीक है, हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
इसकी फीलिंग का तो खैर कोई कंपेरिजन ही नहीं है।
सही सही। अच्छा, कोई न्यू एक्टिविटी आपकी हो रही है अभी रिसेंटली?
रिसेंटली, बिल्कुल रिसेंटली हमने एक इवेंट प्लान किया था जो कि पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बेहतरीन इवेंट था, और रबीउल अव्वल के महीने में हमने इसको प्लान किया था, जिसके अंदर मुस्लिम यूथ अलायंस के तहत ये इवेंट हुआ था, जिसका मैं कोर मेंबर भी हूँ मुस्लिम यूथ अलायंस का, और उसमें बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन जो है वेलफेयर्स उसमें मर्ज हुई हुई हैं, और उसके तहत हमने ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया था मलीर सऊदाबाद पे अल्हम्दुलिल्लाह, जिसमें blood donation camp, medical camp और उसमें फ्री कुरान शरीफ जो है हमने लोगों को तोहफ़े में दिए थे, उसके साथ दीनी किताबें तोहफ़े में दी थी।
ठीक है। अच्छा, सही, हम्म, ठीक, माशाल्लाह,
उसके साथ हमने मतलब एक पूरी लाइब्रेरी बनाई थी जिसमें दीनी किताबें, कुरान शरीफ थी। उसके अलावा हमने ब्लड डोनेशन कैंप का इंडस हॉस्पिटल से कोलैब था वो थे, और थैलीसीमिया के बच्चों के लिए हमने लातादाद ब्लड वहाँ ब्लड डोनेशन किए हैं।
सही।
बहुत लोगों ने आके ब्लड डोनेट किया है।
तो ये जो उनको तो बहुत नीड होती है ब्लड की, तो आपने कहाँ से डोनेट किया, कैसे आपका ये जारी रहा काम?
ये असल में पूरा सात रोज़ा इवेंट था जो पाँच रबी अव्वल से स्टार्ट होकर बारह रबी अव्वल को इख्तिताम हुआ है।
अच्छा,
और इस इवेंट के अंदर ब्लड डोनेशन ड्राइव थी, मेडिकल कैंप था।
ठीक है,
उसके बाद मेडिकल कैंप के बाद एक हमने वहाँ जगह रखी थी जहाँ दीनी सवालात जवाबात हो रहे थे और नमाज के लिए हम लोगों को बता रहे थे। हमारा एक बंदा वहाँ मौजूद था जो नमाज के हवाले से उनको बता रहा था कि अगर आपकी नमाज दुरुस्त नहीं है तो आप कैसे दुरुस्त कर सकते हैं। सात दिन तक ये कंटिन्यू चल रहा था, शाम छः बजे से रात बारह एक बजे तक रेगुलर रोज़ाना की बुनियाद पे चल रहा था।
अच्छा,
ब्लड डोनेशन भी रोज़ाना हो रहा था, मेडिकल कैंप भी रोज़ाना था, आई कैंप भी रोज़ाना था।
अच्छा,
आई कैंप पे तकरीबन 500 प्लस रोज़ाना पेशेंट जो आके अपनी आई टेस्ट करवा रहे थे, उसके साथ उनका ऑपरेशंस वगैरह सब कुछ फ्री था। मेडिकल कैंप में रोज़ाना 500 प्लस लोग आके ओपीडी अपनी करवा रहे थे, उनका रोज़ाना की बुनियाद पे वो भी 500 प्लस अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग ओपीडी करवा रहे थे।
हम्म, अच्छा, हाँ, तो आप ये कैसे मैनेज कर रहे थे? एक ही टाइम पे इतना कुछ एक साथ हो रहा है, डॉक्टर्स भी साथ में।
ये हमारे पास बिल्कुल इसमें हमारे साथ तकरीबन 400 स्क्वायर फीट की जो जगह थी वो हमने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो हमारी सिंध गवर्नमेंट है उनसे अलॉट की की हुई थी बारह दिन के लिए, क्योंकि पाँच छः दिन हमें सेटअप लगाने में लगा था और छः सात दिन हमने इस एक्टिविटी को प्लान किया था, इस एक्टिविटी को हमने कंटिन्यू रखा था।
जी। हम्म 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 हम्म
इसके अंदर इसके अलावा जो है प्लांटेशन की तकसीम का सिलसिला था और साथ में काउंसलिंग भी की जा रही थी कि आपने ये इंडोर आउटडोर पौधे हैं ये आपने किस तरीके से लगाने हैं, क्या करना है।
हम्म
मतलब बारह एक्टिविटीज़ हमने उसके अंदर प्लान की थी और उस हर एक्टिविटी का हमने रबी अव्वल की निस्बत से हर एक्टिविटी को एक अलग नाम दिया था। जैसे ब्लड डोनेशन का हमारा कैंप लगा हुआ था और बड़ा वसी कैंप था, देखने वाले भी देख रहे थे कि ये माशाल्लाह क्या एक्टिविटी हो रही है।
हम्म,
उसको हमने नाम दिया था मोहसिन इंसानियत का, हुज़ूर अलैहि सलातु वस्सलाम का के हवाले से उसको हमने निस्बत दी थी और उस पर बाकायदा ये लिखा हुआ था कि जिसने एक इंसान की जान बताई बचाई उसने सारी इंसानियत की अल्हम्दुलिल्लाह जान बचाई।
सही, अच्छा, सही,
और उसके बाद फिर मेडिकल कैंप था, वो भी मोहसिन इंसानियत में इंक्लूड था।
बेशक बेशक, हम्म हम्म,
उसके साथ फिर हमारी लाइब्रेरी थी, लाइब्रेरी पे हमने उसको नाम दिया था प्लांट प्लांटेशन था, प्लांटेशन को हमने नाम दिया था बाग़ हज़रत इब्राहिम कासिम अब्दुल्ला, जो हुजूर के फर्जंदान हैं, जो हुजूर के साहबजादे हैं, उनका नाम दिया था।
अच्छा,
वहाँ से हम लोगों को पौधे तकसीम कर रहे थे और रोज़ाना की बुनियाद में सैकड़ों पौधे लोग लेकर जा रहे थे और अपने घरों में लगा रहे थे और कसीर तादाद में लोग वहाँ पर रोज़ाना की बुनियाद पर आ रहे थे।
हम्म हम्म, अच्छा, सही। अच्छा, ये सारा का, सॉरी आपकी बात काट रही हूँ, कि ख्याल कहाँ से आया कि ये सारी चीज़ें प्लांटेशन है और अ, इस तरह का आपने जो बताया।
असल में हमारा जहन ये था कि हम जो एक्टिविटीज़ करते रहते हैं उसमें ये होता है कि हम लोगों को खाना प्रोवाइड करते हैं और हमारा ज़्यादातर जो कॉन्सेंट्रेट होता है वो ताज़े पके हुए खाने पे होता है कि हम वो लोगों तक पहुंचाएं।
हाँ हाँ। ठीक है। हम्म हम्म
और हमारी ज़्यादातर ड्राइव जो होते हैं वो इसी तरीके की होती हैं कि हम दस्तरखान लगा रहे हैं, रमज़ान में लगा रहे हैं, रबीउल अव्वल में लगा रहे हैं, इस तरीके से। तो हमारा इस दफ़ा जहन ये था कि जो हमारी एक मुस्लिम यूथ अलायंस बनी है जिसमें इतनी सारी ऑर्गेनाइजेशन शामिल हुई हैं, सबके तहत हम एक वसी जो है ना दस्तरखान लगाएं फर्स्ट रबीउल अव्वल से बारह रबीउल अव्वल तक।
हम्म हम्म।
एक तो ये नई चीज़ भी होती बिल्कुल, और ये बिल्कुल न्यू एक मार्केट में आता कि यार फर्स्ट रबीउल अव्वल पे इतना वैसा लंगर नहीं होता, रमज़ान में तो अल्हम्दुलिल्लाह चलता ही रहता है, लेकिन फर्स्ट रबीउल अव्वल से बारह रबीउल अव्वल तक हमारी कोशिश ये थी कि हम एक दस्तरखान लगाएं।
अच्छा, माशाल्लाह, बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल, हाँ, हम्म हम्म।
फिर हम चार मेंबर साथ बैठे, चार ऑर्गेनाइजेशन साथ बैठी, फिर ये डिस्कस हुआ यार इसके साथ कुछ और भी कर लें, खाना तो खिलाते ही रहते हैं, खाने के अलावा कुछ कर लें।
अच्छा, हाँ, सही,
फिर आया ब्लड डोनेशन का जहन आया, फिर मेडिकल कैंप का आया, फिर आई कैंप का आया।
हम्म। अच्छा, माशाल्लाह,
फिर असल में ये बहुत कम टाइम में हमने इसको प्लान किया, तकरीबन अराउंड फिफ्टीन डेज़ में हमने ये प्लान किया था एक्टिविटी को।
सही, सही,
और फिर मेडिकल कैंप, प्लांटेशन, उसके बाद फिर तो हमारी कोशिश ये थी कि वहाँ सियासी समाजी शख्सियात और उलमा कराम जो हमारे हैं वो रोज़ाना आए।
हम्म
हमने एक डेस्क ऐसी बनाई थी, एक काउंटर ऐसा लगाया था जहाँ रोज़ाना की बुनियाद पे उलमा कराम आ रहे थे और वो लोगों से सवालात जवाबात, लोग उनसे सवालात जवाबात कर रहे थे।
हम्म हम्म। अच्छा, माशाल्लाह, तो वो बहुत अच्छा महफिल आगे तक।
बिल्कुल, और बिल्कुल एक बिल्कुल ऐसा ही था कि लोग आ रहे थे, अपने मसले उनको बता रहे थे, क्योंकि हमारा उलमा कराम से भी थोड़ा सा गैप हो गया है सबका, अवाम का, आपको जैसा आपके इल्म में होगा कि हम दूर होते जा रहे हैं, इसलिए हम मसलों में बढ़ते जा रहे हैं।
सही, अच्छा, जी जी जी,
तो फिर हमारी हमारी ये कोशिश थी कि हम ये एक प्लेटफॉर्म फराहम करें जहाँ लोग उलमा कराम के करीब हो, गेट टुगेदर हो।
बेशक, हाँ,
एक गेट टुगेदर वाला माहौल था वो, बिल्कुल महफिल वाला माहौल नहीं था कि वहाँ नात ख्वां आ रहे हैं और नात पढ़ लें और उलमा कराम तकरीर कर रहे हैं, ऐसा नहीं माहौल था, बल्कि ऐसा था कि गेट टुगेदर था लोगों के साथ, लोग बैठ के उनसे सवाल जवाब कर रहे थे।
हम्म हम्म हम्म। सही,
फिर सियासी समाजी शख्सियात आ रहे थे, वो आके बैठ रहे थे, देख रहे थे, अप्रिशिएट कर रहे थे। उसके अलावा एक हमने सबील लगाई थी जिसको हमने नाम दिया था सबील इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। उस पर अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना पानी शरबत का सिलसिला सात दिन तक चल रहा था।
माशाल्लाह,
और फिर स्टेज जो हमारा बना हुआ था जहाँ उलमा कराम बैठे थे, उसके पीछे हमने एक वसी दस्तरखान लगाया था जिसको हमने नाम दिया था दस्तरखान इमाम ज़हरा सैयदना फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला।
अच्छा, चलें जनाब, अभी बात करते हैं कंटिन्यू, लेकिन अभी ब्रेक का टाइम हो गया है।
बिल्कुल।
हाँ तो नाजरीन, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। Welcome back नाजरीन, चलते हैं हम अपने बकिया प्रोग्राम की तरफ। जी जनाब, आप फरमा रहे थे कुछ।
जी बिल्कुल, मैं ये आपको बता रहा था कि दस्तरखान फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का वहाँ एहतमाम था और वसी दस्तरखान था अल्हम्दुलिल्लाह।
दस्तरखान के हवाले से।
500 प्लस लोग रोज़ाना की बुनियाद पे वहाँ पर खाना तनावुल फरमा रहे थे और खाना कंटिन्यूसली जैसे हमारा प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा था और एंड तक कंटिन्यूसली खाना चल रहा था।
अच्छा, माशाअल्लाह, सही,
मतलब सात बजे अगर प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है तो खाना साथ साथ चलता रहता था और प्रोग्राम सारी जो एक्टिविटीज़ हमारी थी, जो बारह सेगमेंट्स थे वो भी चलते रहते थे और दस्तरखान साथ साथ चलता रहता था और जितने लोग वहाँ आ रहे थे अल्हम्दुलिल्लाह खाना तनावुल फरमा रहे थे।
माशाअल्लाह, हाँ हाँ,
तो ये एक प्लान था जो हमने इंट्रोड्यूस करवाया है पूरे पाकिस्तान में और हमारी ये सोच थी इस प्लान के पीछे और इस एक्टिविटी के पीछे कि हम बताएं कि हुजूर का मिलाद मनाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम रोड घेरें।
सही,
और जो हमने रोड का इंतखाब किया था वो फुटपाथ थी,
अच्छा,
वहाँ ना ट्रैफिक जाम हो रहा था ना ही कोई ऐसा चीज़ हो रही थी जिससे लोग डिस्टर्ब हो।
सही,
अच्छा, जो साउंड था वो भी लाउड नहीं था, साउंड भी बिल्कुल हमने मिनिमम रखा हुआ था।
हम्म, हाँ, एक तो ये बात होती है ना, हाँ,
हर चीज़ को हमने इस तरीके से रखा था कि कोई भी फ़िरका वाली बात ना हो, कोई फ़िरका वारियत ना हो, कोई ये ना कहे यार आप गलत कर रहे हैं।
हम्म
हर बंदा, तमाम वहाँ पर लोग आए, तमाम फ़िरके के लोग वहाँ पर आए, उन्होंने अप्रिशिएट किया, उन्होंने देखा कि यार वाकई में हुजूर का मिलाद इस तरीके से भी मनाया जा सकता है कि आप लोगों में ब्लड तकसीम करें, हुजूर का मिलाद इस तरीके बिल्कुल ही पीसफुली मैसेज ही देना था लोगों को कि हुजूर का मिलाद मना के हम ऐसा भी कर सकते हैं कि हम लोगों को कुरान के तोहफे दें, खाना खिलाएं, पानी और शरबत जो है वो तकसीम करें।
हम्म, मतलब मैसेज गया पीसफुली, वाह, हाँ हाँ, सही, बेशक, हाँ,
ये सिलसिला हमने एक इंट्रोड्यूस करवाना था और अल्हम्दुलिल्लाह करवा दिया है और उम्मीद यही है कि इंशाल्लाह आगे भी लोग जो है वो इसी तरीके की एक्टिविटीज़ प्लान करेंगे और जो वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है वो इसी तरीके की एक्टिविटी प्लान करेंगे, क्योंकि हमने जो स्टार्ट था वो कर दिया, अब सब अपने इलाकों में करें इंशाल्लाह।
अच्छा, जी जी, हम्म, सही। जनाब, बात तो होती है एक डोनेशन की, लेकिन मैं दूसरी बात कर रही हूँ कि आप इन सब चीज़ों में लोगों को किस तरह से इन्वॉल्व करें जो लोगों को सर्व कर रहे हों, जो लोगों की खिदमत में आगे बढ़ रहे हों। एक इसकी मैनेजमेंट के लिए भी तो लोग चाहिए होते हैं ना।
राइट राइट मैं आपको पहले बताया मैंने कि यूथ यूनिटी के अल्हम्दुलिल्लाह रज़ाकार हैं जो ज़िम्मेदार हैं, तकरीबन हंड्रेड प्लस लड़के हैं हमारे पास और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें दो ऑर्गेनाइजेशन और शामिल थी, एक उम्मीद नौ है और एक इब्ने पाकिस्तान है, उनके भी अपने लड़के थे।
सही, हम्म,
तो ये सब मिलकर एक यूनिटी की शक्ल में सामने आए और हर काउंटर पे हमारे कुछ लड़के खड़े हुए थे जो आवाम को ट्रीट कर रहे थे और उनको बता रहे थे सारी चीज़ें।
सही,
हर सेगमेंट्स में हमारे बंदे मौजूद थे, जैसे प्लांटेशन ड्राइव हो रही है तो वहाँ लड़के खड़े हुए, सबील है तो वहाँ लड़के खड़े हुए और दस्तरखान है तो वहाँ लड़के खड़े हुए। तो इस तरीके से मैनेज कर रहे थे इसको और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुनज़्ज़म तरीके से मैनेज किया।
सही,
ऐसा नहीं है कि कहीं पर कोई मिसहैप हुआ हो या कोई ऐसी चीज़ हुए और अल्हम्दुलिल्लाह डे फर्स्ट से लेकर डे एंड तक कोई मिसहैप नहीं हुआ, बल्कि जो इलाके के एस एच ओ थे वो आए, उन्होंने बाकायदा तौर पर अप्रिशिएट किया कि यार वाकई में आप लोगों ने प्रोग्राम किया है।
सही, हाँ, ऐसा होता है। हाँ, हम्म हम्म, अच्छा, तो इस फलाही काम में क्या गवर्नमेंट आपकी हेल्प कर रही है?
बिल्कुल बहुत मज़ा आया था उस प्रोग्राम में। जो फलाही काम है उसके अंदर तो गवर्नमेंट का इस तरीके से कोई हेल्प वाला चक्कर नहीं है, क्योंकि जो ये समझ लें कि जो डॉक्यूमेंटेशन होती है वो हम गवर्नमेंट से हर चीज़ की करते हैं, जो भी अप्रूवल होती है हम उनसे लेते हैं।
हम्म हम्म,
जैसे हम फुटपाथ पे अगर प्रोग्राम कर रहे थे तो हमने उनसे अप्रूवल ली है, बाकायदा तौर पर उसकी एनओसी ली है।
सही।
उसके अलावा जो भी हम एक्टिविटीज़ करते हैं तो पहले वो सिंध ऑफ गवर्नमेंट से हम उसकी एनओसी इशू करवाते हैं, ताकि गवर्नमेंट के भी नॉलेज में रहे कि यार ये लोग कोई काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म। सही है। सही, ये तो है, ये तो ज़रूरी है।
और हमने बाकायदा तौर पर फुटपाथ की बारह दिन की उनसे एनओसी इशू करवाई थी और बहुत मुश्किलात का सामना हुआ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एनओसी हमारे हाथ में आ गई थी।
हाँ। हाँ। ये
और फिर
अच्छा, क्यों एनओसी में क्यों मुश्किलात, जबकि पता है कि ये फलाही काम होने जा रहा है हमारे मुल्क के लोगों के लिए?
असल में बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं और गवर्नमेंट के चक्कर जो हैं वो थोड़े से निराले होते हैं कि जो छोटे लोग बैठे हुए हैं ना गवर्नमेंट की सीटों पे, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा बड़ा समझते हैं।
अच्छा। सही। अच्छा।
तो आप बड़ों के पास अगर हम पहुंच जाएं डायरेक्टली तो काम आसानी से हो जाता है, लेकिन अगर छोटों के पास जाएं तो वो अपने आप को उनसे भी बड़ा समझते हैं, वो इधर इधर उधर इधर उधर इधर उधर करते हैं।
हम्म। अच्छा।
लेकिन ये है कि मैंने बहुत सामना किया अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ये है कि जितनी हमारी कोशिश थी हमने सारी एफर्ट्स लगा दी थी, हम भी हारे नहीं, हमने ठान ली थी हम हारे नहीं।
अच्छा, तो किया आपने सामना इस चीज़ का? अच्छा। अच्छा, ठान ली थी, वही बात है। हाँ।
हम वो बोलते थे आप सुबह आए, हम बोलते थे सुबह आएंगे, हम सुबह पहुंच जाते थे।
सही।
वो बोलते थे शाम में आए सर, शाम में मिलेंगे, हम शाम में पहुंच जाते थे।
सही।
सारी कोशिशें हमने कर ली। आखिर में जो है उन्होंने ये लास्ट जो हमारे ए डी सी टू थे उधर के, उन्होंने कहा कि आप नात सुनाएं तो फिर हम आपको एनओसी देंगे।
जी जी।
तो मेरे एक कुलीग है जो इस एनओसी का सारा सारी चीज़ें देख रहे थे, माजिद शेख, वो उन्होंने कहा, उन्होंने उन्हें पढ़ना तो नहीं आती वैसे नात, लेकिन उन्होंने फिर भी एक शेर सुनाया और उन्होंने एनओसी जारी कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह।
अच्छा। जी जी। जी जी। अच्छा। अच्छा, माशाल्लाह, नात के बाद।
<laughs> असल में एक तो सबसे मेन चीज़ ये थी कि ये प्रोग्राम किसी की समझ में ही नहीं आ रहा था।
हाँ। ऐसा क्यों?
ऐसा हम उनको बताया था, ऐसा वो बोल रहे ये कैसे होगा, ये कैसे होगा।
अच्छा।
असल में पहली दफ़ा ऐसा कोई प्रोग्राम होने जा रहा था जिसमें इतनी सारी चीज़ें और फिर इतनी बड़ी जगह हम एनओसी में मांग रहे थे।
हाँ।
हम चार सौ फोर हंड्रेड स्क्वायर यार्ड की जगह थी वो, जो हम उनसे कह रहे थे कि आप हमें अलॉट करें, हमने इस पर प्रोग्राम करना है, वो बारह दिन के लिए हमें जगह चाहिए।
सही बात है, हाँ हाँ। हम्म। सही।
वो कह रहे थे यार रबीउल अव्वल का दिन है, इतने लोग प्रोग्राम कर रहे थे, कोई क्लैश हो जाए, कोई मिसहैप हो जाए, फिर वो गवर्नमेंट के ऊपर जाता है ना, क्योंकि एनओसी अगर गवर्नमेंट इशू कर देती है तो फिर उनकी जिम्मेदारी होती है प्रोग्राम को सिक्योरिटी प्रोवाइड करना और सारी चीज़ें प्रोवाइड करना।
अच्छा। हम्म। हाँ।
तो इसलिए बचते हैं कि यार बच जाएं इससे, लेकिन हमने बचने नहीं दिया, हमने पूरी एफर्ट करके एनओसी हासिल की है।
सही सही। अच्छा, ये बताइएगा आपकी यूथ यूनिटी की क्या महदूद है, मतलब यहीं कराची तक है या इसके अलावा भी आप कर रहे हैं?
नहीं, कराची के अलावा ऑल ओवर सिंध में जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम चल रहा है कि कराची से बाहर की भी अगर कोई क्यूरी आती है तो कुछ अहबाब ऐसे हैं, कुछ दोस्त ऐसे हैं जो उसकी वेरिफिकेशन वगैरह करते हैं, तो फिर हम वहाँ पर जो नीड होती है उसको प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह करते हैं।
अच्छा, ठीक है। अच्छा, ये बताइएगा कि आपकी जो फंडिंग है ये कहाँ से होती है?
हमारी फंडिंग का जो सिलसिला है, सबसे पहले तो हमने इनिशियली बेसिस पे जो है अपने लड़कों में जितने लड़के हमारे जैसे हंड्रेड प्लस लड़के हैं तो सब में जो है तकसीम किया हुआ है, डिवाइड किया हुआ है कि सब लड़के अपनी माहाना जो इनकम होती है उसमें से कुछ ना कुछ हिस्सा यूथ यूनिटी को डोनेट करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह सारे लड़के करते हैं।
अच्छा।
और इसी तरीके से हमारी फंडिंग का सिलसिला चलता है। और जब कोई एक्टिविटी प्लान करते हैं और खड़े होते हैं तो बहुत सारे लोग मिल जाते हैं, बहुत सारे लोग मिल जाते हैं, हमें पता भी नहीं चलता कि कहाँ कहाँ से फंडिंग आ रही है और कैसे आ रही है और कैसे अल्हम्दुलिल्लाह सारे काम हो रहे हैं। ये जो अभी हमने बाकायदा तौर पर ये इवेंट किया, ये टू मिलियन प्लस का इवेंट था और अल्हम्दुलिल्लाह किस तरीके से हुआ ये बस हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छे से हो गया माशाल्लाह।
गैबी मदद हो जाती है अल्लाह की तरफ से। जी जी, माशाअल्लाह, सही, बस ये हो गया, अच्छे से हो गया। सही सही। अच्छा ये बताइएगा कि क्या आप सियासी पार्टी से भी मुतासिर हैं?
नहीं, फ़िलहाल तो मैं किसी सियासी पार्टी से मुतासिर नहीं हूँ, क्योंकि जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं और सिनेरियो जो चल रहा है वो देखकर तो यही लगता है कि बंदा अकेले ही जो है अपनी कोशिश करे, एफर्ट करे और फिर अपनी टीम बनाकर मुल्क पाकिस्तान की खिदमत करने के लिए कोशिश करें।
नहीं? अच्छा, जी जी। अच्छा ये बताइएगा, और आपकी टीम में ऐसे कितने लोग मौजूद हैं जो आपकी हेल्प कर रहे हैं और इस चीज़ को और आगे बढ़ाने में और इसमें जो कंटेंट होता है बताने के लिए कि इस तरह से हम हेल्प कर सकते हैं लोगों की, ये इसका बताइएगा।
तकरीबन कोर मेंबर जो यूथ यूनिटी के हैं वो बारह मेंबर हैं और उसके अलावा तो मैं तो ये समझता हूँ कि हंड्रेड प्लस जो लड़के हैं वो सारे के सारे अल्हम्दुलिल्लाह ये समझ लें हाफिज़ वकास ही हैं और यूथ यूनिटी हैं। वो सारे के सारे ऐसे एफर्ट करते हैं जैसे उन्होंने ही इस ऑर्गेनाइजेशन को, बल्कि उन्होंने ही इस ऑर्गेनाइजेशन को इस उरूज पर लाकर खड़ा किया है और उन सब की खिदमात हैं, उन सब की कोशिशें हैं जो आज अल्हम्दुलिल्लाह यूथ यूनिटी तमाम जगहों पर प्रेजेंट है और काम कर रही है।
अच्छा, जी जी जी, सही। अच्छा ये बताइएगा कि ये जो आप यूथ यूनिटी चला रहे हैं, इन सब के पीछे आपके क्या मफादात हैं?
जैसा कि आपने देखा होगा कि अगर हम अपने घरों से निकलते हैं तो कुछ लोग जो है वो पिंजरों में जो है चिड़ियाओं को कैद कर कर घूम रहे होते हैं।
सही।
तो अगर आप उन चिड़ियाओं को उनसे कैद से आज़ाद करवा दें और जब वो चिड़ियाँ उड़ें और अपने पर फैलाएं तो आपको कितनी जो तसल्ली होती है ना, सबसे बड़ा हमारा फ़ायदा ये होता है कि हमारी रूह को तस्कीन और हमारे दिल को सुकून मिलता है।
सही सही। और
इसके अलावा ऐसा कोई मेरा अपना फ़ायदा नहीं है कि मैं उसको बताऊं कि यार ऐसा कोई फ़ायदा है।
सही,
अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कोई फ़ायदा नहीं है, बस ये है कि आखिरत की फ़िक्र है और जो हमारे हुज़ूर अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया है इंसानियत की खिदमत करना, यही कोशिश है, यही काविश है और इसी पे इंशाअल्लाह साबित कदमी से अल्लाह ताला कायम रखें।
हम्म, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हाफिज़ साहब ये बताइएगा कि ये सिलसिला कब तक चलता रहेगा?
ये सिलसिला इंशाअल्लाह ता क़यामत चलता रहेगा, अच्छे लोग इंशाअल्लाह जुड़ते रहेंगे, कारवां बढ़ता रहेगा और इंशाअल्लाह आगे बहुत सारे काम हैं जो करने हैं, इंशाअल्लाह करते रहेंगे।
अच्छा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सही। अच्छा ये बताइएगा ये वेलफेयर बनाने की नौबत क्यों आई, क्या ऐसा सोचा आपने?
वेलफेयर बनाने की नौबत जो एक्टिविटी हमने फ़र्स्ट टाइम की थी, जिस एक्टिविटी को हमने प्लान किया था सफाई वाला, सफाई वाली जो हमने एक्टिविटी की थी, उसके बाद हमने ये सोचा कि हम इसको कंटिन्यू करें और इसको बाकायदा तौर पर जो है वो एक वेलफेयर की शक्ल दें और ताकि हमारी सुनवाई भी हो सके और हम आगे जो है पेपर वर्क डॉक्यूमेंट्स डॉक्यूमेंटेशन वगैरह कंप्लीट करके आगे जो भी फलाई काम है वो हम कर सकें ख़ुद से। हमें किसी के पास इतना ज़्यादा इंसिस्ट ना करना पड़े कि यार हमारा काम कर दो, हम खुद से खड़े होकर काम कर सकें।
हम्म हम्म, सही सही। अच्छा ये बताएं कि अगर कोई शख्स ये काम करना चाहे, शुरू करना चाहे तो वो कैसे करे?
सबसे पहले तो जो भी बंदा ये काम करना चाहता है तो मेरा मशवरा यही है कि सबसे पहले अपने घर, अपने हल्का अहबाब, अपने अड़ोस पड़ोस में और जो दोस्त अहबाब हैं उनमें देखें और उनसे काम कर, शुरू करें, स्टार्ट करें, क्योंकि आपका वेलफेयर का जो काम है और वेलफेयर की जो मामला थे, जैसे एक कहानी मेरे जहन में आ रही है कि एक बंदा रेगिस्तान रेगिस्तान में घूम रहा होता है और रेगिस्तान में भटक जाता है, उसको कोई जगह ऐसी नहीं मिलती कि उसको पानी वगैरह मैसर हो।
सही। हम्म हम्म। हम्म।
काफ़ी देर तक वो घूमता रहता है, इतना बेहाल हो जाता है कि उसकी सांस रुकने लगती है पानी ना मिलने की वजह से। बहुत दूर जाता रहता है और रेगिस्तान में आप जितनी दूर तक देखेंगी तो जितनी दूर तक आप देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि शायद आगे पानी है, क्योंकि मट्टी ऐसी पड़ी हुई होती है रेगिस्तान में कि आपको थोड़ा दूर आगे जाके ऐसा लगता है शायद पानी है, लेकिन वो पानी नहीं होता है, मट्टी होती है। आगे चलता रहता है, चलता रहता है, लेकिन वो उसको एक उम्मीद होती है कि पानी मिलेगा। उम्मीद पे दुनिया कायम है, वो आगे चलता रहता है, चलता रहता है, नहीं मिलता, नहीं मिलता। बहुत टाइम गुजरने के बाद उसको एक झोंपड़ी सी नज़र आती है। वो वहाँ झोपड़ी में रुक जब पहुँचता है अपनी सारी एफर्ट करके तो देखता है वहाँ एक हैंड पंप लगा होता है।
सही। हम्म। <laughs> क्या मिसाल बताई आपने।
वो कहता है यार पानी तो मिल गया, लेकिन लेकिन जब वो हैंड पंप के पास जाता है और हैंड पंप को मूव करता है तो उसमें पानी नहीं होता।
सही। हम्म। हम्म। सही।
वो सोचता है यार ये अब मैं क्या करूं, लेकिन कहता है कि जब मैं यहाँ पहुंचा हूँ, उम्मीद है ना उसको, वो कहता है जब मैं यहाँ पहुंचा हूँ और मुझे ये हैंडपंप भी मिल गया तो यकीनन यहाँ पानी भी मैसर होगा।
हाँ। हम्म। उम्मीद है।
वो आगे पीछे देखता है, एक झोपड़ी में ही ऊपर स्लिप पे एक पानी की बॉटल्स रखी हुई होती है, पानी की एक बोतल होती है। वो उस पानी की बोतल को उठाता है, वो पानी की बोतल को उठाता है।
हम्म हम्म।
अच्छा, उसकी तलब उसको पानी की इतनी होती है कि वो बस बेसब्रा हो होता है कि पानी पी ले, लेकिन वो करता क्या है, वो पानी पीता नहीं है। वो कहता है नहीं यार इसके पीछे कोई कहानी है, पानी तो मिल गया लेकिन इसके पीछे कोई कहानी है। जब वो फिर आगे पीछे देखता है तो एक रुक्का रखा हुआ होता है वहां पर, क्योंकि पहले की बात है, तो रुक्का रखा हुआ होता है। वो रुक्के में पड़ता है कि ये पानी है और ये पानी आप हैंडपंप में डालें उससे पानी आएगा।
सही।
फिर वो पानी नहीं पीता, वो पानी हैंडपंप में डालता है। वो चाहता तो पानी पी सकता था, लेकिन ये होती है वेलफेयर की कहानी कि वेलफेयर वाले जो लोग होते हैं उनकी सोच ये होती है कि अपना तो कर रहे हैं लेकिन ऐसे कर रहे हैं कि दूसरे वालों का भी हो, ऐसा ना हो कि खुद ही सब कुछ खत्म कर दें, आप आगे के लिए कंटिन्यू करें।
हाँ। <laughs> सही। हाँ।
फिर वो पानी उसमें डालता है, हैंडपंप में पानी आता है, पानी पीता है। फिर उस रुक्के में आखिरी में लिखा हुआ होता है कि जब आप ये पानी पी लें और शराब हो जाएं तो उसके बाद इसी बोतल को इसी तरीके से पानी भर के हैंडपंप से बंद करके रख दिएगा ताकि आने वालों को ये पानी मैसर हो सके। तो ये सोच होती है अल्हम्दुलिल्लाह वेलफेयर वालों की कि जो भी वो काम कर रहे हैं वो ऐसा हो कि आने वाले लोगों के लिए तसल्ली बख्श हो, आने वाले लोगों को मैसर हो जाए।
सही। हम्म। सही सही। अच्छा, ये वेलफेयर का काम करते हुए आपको कभी किसी ने मना किया, कोई परेशानी हुई आपको इस चीज़ के?
नहीं, ऐसी कोई परेशानी सामने नहीं आई। स्टार्ट में कुछ चीज़ें थी लेकिन कोई ऐसा कोई इशू नहीं था कि हम वेलफेयर को बंद करें या काम ना करें। अल्हम्दुलिल्लाह सारी चीज़ें खुश उसलूबी के साथ अब तक चल रही हैं।
ठीक है। अच्छा, कोरोना के हवाले से बताइएगा कि पूरा मुल्क जो बंद हो चुका था उसमें आपने क्या खदमात अंजाम दिए?
कोविड के टाइम पे कुछ ऐसा सिनेरियो था, कुछ ऐसी चीज़ें थी जो हमारी सबसे बड़ी एक्टिविटी 2018 से लेकर अब तक हमने 50 डेज़ जो है राशन और प्लस जो है ताज़े पके हुए खाने का सिलसिला शुरू किया था।
हम्म हम्म। अच्छा, माशाल्लाह।
जी, 50 डेज़ हमने लोगों को खाना प्रोवाइड किया था और पका हुआ खाना प्रोवाइड किया था। उसमें हमने कुछ घर सॉर्ट आउट किए थे जिसमें नॉर्थ कराची के घर थे, लियाकताबाद के घर थे और मलीर की कुछ जगहें ऐसी थी जहाँ पर जो झोपड़ झोपड़ी वगैरह वगैरह वाले घर हैं, वहाँ पर हमने खाना प्रोवाइड किया था। तकरीबन अराउंड फिफ्टी डेज़ हमने ये एक्टिविटी की थी और रोज़ाना की बुनियाद पे दोपहर सुबह शाम ये खाना पकता था और साथ ही हमारे साथ उसमें रमज़ान आ गए थे।
हम्म हम्म। ठीक है। अच्छा, माशाल्लाह।
अच्छा, रमज़ान आ गए थे, रमज़ान से पहले हमने ट्वेंटी डेज़ काम किया, लॉकडाउन लगा हुआ था और तरह तरह की मुश्किलात थी लोगों के साथ, लोग बेरोज़गार हो गए थे, लोगों के घर में खाने तक को नहीं था, क्योंकि मैंने बाज़ाब्ता ख़ुद जाके लोगों के घर के हाल देखे हैं और मतलब वो बयान नहीं कर सकते कि लोगों के क्या हाल थे।
हाँ हाँ, उसमें भी।
वो कह रहे थे बस हमें खाना मिल जाए, यही हमारे लिए बहुत है।
जी हाफिज़ साहब, आप ये सिर्फ राशन तक महदूद है आपका फलाही काम या किसी और तबके में भी है? इस सवाल का जवाब आपसे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। हाँ तो नाजरीन, वक्त हुआ है छोटी सी ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। Welcome back नाजरीन, चलते हैं हम अपने बकिया प्रोग्राम की तरफ। जी जनाब।
राशन के अलावा बहुत सारे शुबाजात में अल्हम्दुलिल्लाह यूथ यूनिटी काम कर रही है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेडिकल पे काम कर रही है, सेहत पे काम कर रही है, एजुकेशन पे काम कर रही है और ट्रांसजेंडर पे काम कर रही है।
सही।
उसके अलावा ताज़े पके हुए खाने का हमारा ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट रहा है कि हम ताज़ा पका हुआ खाना जो है वो लोगों को प्रोवाइड करें।
अच्छा, ये बताइए कि जो भी इस तरह के काम करते हैं उनकी सोच कैसे होती, क्या होती उनकी सोच इस काम के हवाले से?
मैं ये समझता हूँ कि अगर मैं अपनी बात करूँ और लोग जैसे कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौरे खिलाफत में अल्हम्दुलिल्लाह आप जो है क्या फरमाते हैं बाईस लाख मुरब्बा मील जो है आपकी हुकूमत थी और आप अल्हम्दुलिल्लाह जो है फरमाते थे कि अगर दरिया नील के किनारे बकरी का बच्चा भी प्यासा है तो उमर उसका ज़िम्मेदार है, और आप अपने कंधे पे लाद के बोरियां वो घर घर जाके लोगों को तकसीम कर दिया करते थे।
जी। बेशक। हम्म।
और वो बूढ़ी अम्मा वाला वो वाक़या जो बहुत मशहूर है कि आप उनके घर एक नहीं वो जो उनके घर पे खाना लेकर सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गए थे और उनको खाना दिया था और वो कह रही थी मैं उमर की जान को रो रही हूँ कि उमर मैं उमर हमारा खलीफा है और उमर हमारा उमर हमारा सल्तनत का बादशाह है लेकिन हमारे घर में खाने को नहीं है, लेकिन वो रोज़ ज़ारो कतार रो रो कर उमर ने उनसे माफ़ी मांगी थी और उनके घर खाना वगैरह प्रोवाइड किया था।
जी, जो कचरा फेंक देती थी। हम्म।
तो मैं तो बहुत इंस्पायर हूँ इन सब चीज़ों से और अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ भी हूँ। तो दीनी हवाले से मेरी कोशिश यही रहती है कि दीनी चीज़ें उनसे कुछ सीख कर जो है वो लोगों तक पहुँचाई जाएँ।
जी हाफिज़ साहब, कुछ शेर व शायरी से दिलचस्पी है तो कुछ शेर हो जाए।
बिल्कुल, अल्लामा इकबाल का वो शेर है कि कोई अंदाज़ा कर सकता है उसके ज़ोर बाजू का, कोई अंदाज़ा कर सकता है उसके ज़ोर बाजू का, निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें।
हम्म। हम्म। वाह वाह वाह, क्या बात।
अल्लामा इकबाल इस शेर में जो फरमा रहे हैं और जो इस शेर का ख़ुलासा जो मुझे लगता है वो ये है कि निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें।
जी,
अगर मोमिन की निगाह से तकदीरें बदल जाती हैं तो उसके ज़ोर बाजू का हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते।
क्या बात की है।
और यही होता है जब इंसान ज़ोर बाजू का, मोमिन जो है ज़ोर बाजू का अंदाज़ा लगा ले और पूरी जान मार दे तो फिर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बन जाता है।
हम्म हम्म। सही बात है। अच्छा ये बताइएगा, अब आगे आपका किन किन चीज़ों पर फोकस है?
आगे इंशाअल्लाह यूथ यूनिटी के तहत मुस्लिम यूथ अलायंस मुस्लिम यूथ अलायंस के तहत जो है आ, हम एक हॉस्पिटल अनाउंस करने वाले हैं अपने एरिया में इंशाअल्लाह। हॉस्पिटल की तरफ हमारा रुझान है और साथ में जो है स्कूल की तरफ हमारा ज़्यादा फोकस है कि स्कूल और हॉस्पिटल हम जो है वो तैयार करें।
सही सही। इसके लिए आपने कुछ सोचा हुआ है, स्कूल और हॉस्पिटल को कैसे मैनेज करेंगे?
बिल्कुल इसके लिए बिल्कुल इसके लिए प्लान तैयार है और मीटिंग्स चल रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मुस्लिम यूथ अलायंस की तमाम जो कोर टीम्स हैं वो इसमें साथ में बैठकर मुश्तरका जो है एक प्लेटफॉर्म हम तैयार कर चुके हैं और उसके तहत ही इंशाअल्लाह ये इसका बहुत जल्द अनाउंस होने वाला है।
सही। सही सही। अच्छा हाफिज़ साहब, आपके साथ कोई ऐसी चीज़ हुई हो, कोई ऐसा आपने केस हैंडल किया हो जिससे आप बहुत डिसहार्ट हो गए हो?
ऐसा तो कोई केस नहीं था कि डिसहार्ट हुए, लेकिन ऐसा ज़रूर हुआ है कि मेरे पास एक केस आया था रिसेंटली कुछ टाइम पहले ही कि एक बच्चे का केस था, उसकी विलादत हुई थी और उनके जो पेरेंट्स थे उनके पास पे करने के लिए पैसे नहीं थे।
ठीक है।
और वो जब केस मेरे पास राउट हुआ और आया तो हॉस्पिटल में गया, मैंने वेरिफिकेशन वगैरह की, चीज़ें वगैरह देखी, तो डॉक्टर्स ने ये सजेस्ट किया कि आप इसको वो जो बच्चों का आईसीयू होता है उसमें उनको उसको रखना है बच्चे को।
अच्छा।
तो उसकी पर डे की जो अमाउंट बन रहा था तकरीबन टेन टेन थाउजेंड का पर डे का अमाउंट था उसका, इलेवन थाउजेंड का था, उन्होंने डिस्काउंट करके टेन थाउजेंड कर दिया था और बच्चे को तीन दिन उन्होंने रख लिया था पहले ही, तो उसके भी उन्होंने पैसे वगैरह पे नहीं किए थे।
सही। हम्म
फिर हुआ ये कि हमने उसको ऑन किया, हमने कहा हम करेंगे इसको इंशाल्लाह, और सात दिन मज़ीद मैंने उसको ऑन किया। सात दिन तक मैंने कंटिन्यूसली जो है उसकी मेडिसिन वगैरह सब चीज़ें प्रोवाइड करता रहा, सारी चीज़ें होती रहीं। लेकिन तकरीबन दस दिन गुजरने के बाद पता चला कि जब पैसे जमा कराने में वहाँ गया तो मुझे पता चला कि वो बच्चे की डेथ हो गई है।
हम्म हम्म।
तो बस वो था कि एकदम से दिल हिल जाना कि यार ऐसा हम केस एक कर रहे थे, लेकिन खैर मामला ऐसा है कि ये हम भी दुनिया में आए तो हमने भी जाना है, कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, तो एक ना एक दिन सब नहीं चले जाना है।
ओहो, सही बात है। हम्म
तो बस इसी उम्मीद पे वहाँ से वापस बाहर निकले और बस उस टाइम बहुत डिसहार्ट हुए कि यार ऐसे भी मामला हो जाते हैं कि जिसका बंदा सोच भी नहीं सकता।
हम्म।
हम तो कोशिश यही कर रहे थे कि यार इनके वालिदैन के पास ये बच्चा पहुंच जाए आईसीयू से निकल कर, लेकिन बस जैसी अल्लाह की मर्ज़ी।
सही बात, सही बात। तो उसके बाद आपने कुछ सोचा कि ऐसा कोई केस हो जो सडन उनकी हेल्प हो जाए?
बिल्कुल, जो हमारी टीम इसमें बैठी हुई है वेरिफिकेशन की यूथ यूनिटी में, वो बाकायदा तौर पर जो भी केस होता है उसको एज सुन एज पॉसिबल, जैसी ऐसा कोई केस आता है तो उसको फ़ौरन जो है वो हम टैकल करते हैं और जो भी अमाउंट अरेंज करना होता है फ़ौरन से फ़ौरन हम उसको अरेंज करके प्रोवाइड कर देते हैं।
हम्म हम्म।
अच्छा, हम अमाउंट किसी को भी नहीं देते हैं, पेशेंट को या किसी भी बंदे को।
सही सही। हम्म हम्म।
हमारा अमाउंट का हमारी एस ओ पीज़ में है ही नहीं कि हम किसी को अमाउंट प्रोवाइड करें। हम चीज़, राशन या शादी मैरिज वगैरह का किसी का है तो खाना वगैरह प्रोवाइड करना या जो भी चीज़ें होती हैं हम चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। और अगर हॉस्पिटल का मसला होता है तो मेडिसिन प्रोवाइड करते हैं या हॉस्पिटल में बिल पे करते हैं।
सही।
हम अमाउंट किसी को हाथ में नहीं देते, किसी भी कोई भी पेशेंट या कोई भी चीज़ हो हम अमाउंट किसी के हाथ में नहीं देते।
अब जैसे किसी लड़की की शादी हो तो उसमें आप किस तरह का हेल्प करेंगे?
लड़की की शादी होती है तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारी कोशिश ये होती है कि हम उसको जहेज़ वगैरह का जो सिलसिला होता है वो प्रोवाइड कर दें और साथ में जो है अगर खाने वगैरह का हमसे अरेंज हो सकता है तो हम खाने वगैरह का प्रोवाइड कर दें।
हम्म हम्म। जहेज ये तो बहुत बड़ा है।
नहीं नहीं, जहेज़ असल में हमारी भी कुछ एस ओ पीज़ बनी हुई हैं इसके लिए, तो कुछ मखसूस चीज़ें हैं उसमें, जैसे कि जो ज़रूरत की चीज़ें, एक सिलाई मशीन है, वॉशिंग मशीन है और स्टैंड फ़ैन है और इसी तरीके से बेड और टेबल जो होती है वो साइड कवर, वो साइड वो जो मिरर वगैरह होता है, ड्रेसिंग टेबल वगैरह होती है, बस ये चीज़ें हम प्रोवाइड करते हैं और अलमारी।
हम्म। अच्छा। जी जी जी। जी जी जी। जी जी। जी।
और इसके अलावा और जो बहुत सारी लवाजमात होते हैं इसके वो चीज़ें हम प्रोवाइड नहीं करते, बर्तन होते हैं वो प्रोवाइड करते हैं।
अच्छा।
हर चीज़ हम प्रोवाइड नहीं करते क्योंकि हमारी एस ओ पीज़ में स्टार्ट से ही हमने ये चीज़ें नहीं रखी हैं, क्योंकि जो बंदा अगर नीडी है तो वो किसी भी सूरत में शादी करना चाहेगा, ये नहीं है कि उनको हर चीज़ प्रोवाइड की जाए।
हम्म।
तो ये है कि अच्छा है एक जो हमारे पास अमाउंट है वो दो जगह डिवाइड हो जाए, तीन जगह डिवाइड हो जाए, अच्छा है कि ज़रूरत पूरी हो जाए और एक अमाउंट से दो शादियाँ हो जाए, वो अच्छा है।
सही। ज़रूरत पूरी हो जाए। हाँ।
ये कोशिश रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की खिदमत कर सकें।
सही सही सही। हाँ। खिदमत हो सके, ठीक है। अच्छा, तो ये जब लड़की की शादी होती है तो ये इस चीज़ का किस तरह से आपको पता चलता है? इसके लिए भी आपने कोई टीम अरेंज की हुई है?
बिल्कुल, जो वेरिफिकेशन की टीम है जो राशन के लिए वर्क कर रही होती है वही वेरिफिकेशन की टीम है, वो इन्फॉर्मेशन वगैरह लेते हैं, जाके घर वगैरह विजिट करते हैं और वैसे भी घर जाके आइडिया हो जाता है कि बंदा नीडी है या है उसके साथ ऐसे मामला कि उसकी हेल्प की जाए या नहीं।
वो इंफॉर्मेशन ले रही होती है। अच्छा। हम्म।
उसमें हम ज़कात वगैरह का मामला देख लेते हैं कि वो ज़कात एलिजिबल है या नहीं है, तो फिर उस तरीके से हम उसकी फंडिंग वगैरह करते हैं दोस्त अहबाब मिलके और अल्हम्दुलिल्लाह प्रोवाइड कर देते हैं।
जी हाफिज़ साहब, ये बताइएगा, थैलेसीमिया के जो पेशेंट होते हैं उनके लिए ब्लड चाहिए होता है तो उसका आप कैसे अरेंज करते हैं?
ये हम लोग बिल्कुल जैसे थैलीसीमिया के बच्चों के लिए ब्लड वगैरह चाहिए होता है तो हम ब्लड ड्राइव अरेंज करते हैं और उसके हम सोशल मीडिया पर वायरल करते हैं पोस्टर वगैरह के, जो भी बंदा थैलीसीमिया के बच्चों को ब्लड डोनेट करना चाहता है वो इस स्पॉट पे आ जाए जहां हम उसको अरेंज करते हैं, जिस भी एरिया में उसको अरेंज करते हैं या स्कूल में या जहां पर भी अरेंज करते हैं, तो वहाँ लोग आते हैं, ब्लड डोनेट करते हैं, वो थैलीसीमिया के बच्चों को तक पहुँच जाता है।
ठीक है। अच्छा। हम्म हम्म।
जैसे इंडस हॉस्पिटल और दूसरे जो अफजाल मेमोरियल वाले हैं थैलीसीमिया के बच्चों को ये ब्लड दे रहे होते हैं, उनके लिए वर्क कर रहे होते हैं, तो इनको हम अपने साथ कोलैब करके इनके साथ एक्टिविटी अरेंज करते हैं।
अच्छा।
अल्हम्दुलिल्लाह हो जाती है, अच्छी खासी कलेक्शन हो जाती है।
सही सही। तो ऐसे कभी कोई परेशानी आई है ब्लड
नहीं, ऐसी तो कोई खैर परेशानी नहीं आई। ऐसे पेशेंट ज़रूर आए हैं जिनको ब्लड की नीड है, और ये तो आए दिन ऐसे लोग आते रहते हैं जिनको ब्लड की नीड होती है, तो वो हम अपने सोशल अकाउंट्स वगैरह पे लगा देते हैं यार कि इनको ब्लड चाहिए, इनसे राब्ता कर लें, उनका नंबर वगैरह डाल देते हैं।
हाँ हाँ,
और मैं ख़ुद भी अपने व्हाट्सएप वगैरह दीगर जो हमारे जो भी सोशल अकाउंट्स हैं उस पर लगाते हैं, इंशाल्लाह हो जाता है सारे मामला। ब्लड का तो मामला हल हो जाता है, एट द टाइम हल हो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह।
सही। अच्छा, ये इजी वे,
ये इजी वे हमारे असल में सर्कल बड़ा है तो फिर लोग देखते हैं, और लोग जब देखते हैं तो वो रिस्पांस देते हैं, रिस्पांस देते हैं तो उनसे बातचीत बढ़ती रहती है, उनके भी लोग मिलते रहते हैं, वो भी लोग भेजते रहते हैं, तो इस तरीके से ब्लड तो अल्हम्दुलिल्लाह अरेंज हो जाता है हमेशा।
सही सही। जनाब, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है। आखिर में चलते चलते हमारे व्यूअर्स को आप कोई मैसेज देना चाहते हैं?
बिल्कुल, मैं तमाम व्यूवर्स को यही मैसेज देना चाहूँगा कि हुज़ूर अलैहि सलातु वस्सलाम का जो फरमान है, और हुज़ूर अलैहि सलातु वस्सलाम सादिक और अमीन के नाम से लक़ब से मशहूर थे, और साथ जो सिद्दीक़ की सदाकत, उमर की अदालत, उस्मा की सकाफ़त, अली की शुजाअत और हुसैन की शहादत का जो मामला है और जो वाक़यात हैं उनको पढ़ें, उनकी तालीमात पे गौर करें, और इसी तरीके से तालीमात और तंजीम इसी तरीके की तरक्याती और तामीराती काम करने की कोशिश करें, ताकि आने वाली जो हमारी यूथ और जनरेशन है वो इसी तरीके से मुनज़्ज़म तरीके से काम करती रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।
हाँ तो नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी। आपकी होस्ट मरियम सिद्दीकी को दीजिए इजाज़त। तब तक कि अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।